दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को WhatsApp की एक ऐसी खुफिया ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं, जिस ट्रिक को आप सभी को अपने WhatsApp में करके काफी मजा आएगा और ये ट्रिक आप सभी के काफी काम में भी आने वाली है। तो आप सभी अपने दोस्तों के साथ WhatsApp पे जरूर से चैटिंग करते होंगे। कभी-कभी आपके दोस्त ऐसा होता है ना कि आपको कोई मैसेज भेजते हैं और उसे तुरंत के तुरंत डिलीट कर देते हैं, और वो जो मैसेज है जब आपके WhatsApp में आता है तो वहां पर ये लिखा हुआ नजर आ जाता है दिस मैसेज वाज डिलीटेड। अब ऐसे में आप सोचते रह जाते हैं कि आखिर आपके दोस्त ने ऐसा क्या लिख के आप सभी को भेजा था और क्यों आपके दोस्त ने उस मैसेज को डिलीट कर दिया। तो नॉर्मली दोस्तों जब आपके दोस्त आपको मैसेज लिख के डिलीट कर देते हैं तो आप उस मैसेज को नहीं पढ़ सकते, लेकिन इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को एक ऐसी ट्रिक के बारे में बताऊंगा जिस ट्रिक का इस्तेमाल करके सिंपली आप इस मैसेज के ऊपर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि इस मैसेज में क्या लिखा था। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि आखिर ये ट्रिक कौन सी है और किस प्रकार से आप इस ट्रिक को अपने WhatsApp में करेंगे तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों ये जो WhatsApp की ट्रिक है, इस ट्रिक के बारे में बताने से पहले सबसे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी को इस वीडियो को लाइक कर देना है। इसके बाद जिन्होंने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सभी को चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर देना है। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में आके आप सभी को एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है WhatsApp ट्रिक, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको WhatsApp ट्रिक लिख देना है और ये लिख के आप सभी को सिंपली कमेंट में सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कौन सी ट्रिक है जिस ट्रिक को यूज करके आपके दोस्त अगर आपको WhatsApp पे कोई भी मैसेज लिख के डिलीट कर देंगे तो किस तरीके से आप पता कर सकते हैं कि उस मैसेज के अंदर क्या लिखा था। दोस्तों इस ट्रिक को करने के लिए आप सभी को अपने फोन में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ये एप्लीकेशन आपसे कुछ परमिशन को अलाउ करवाएगा। उन परमिशनों को आप जरूर से अलाउ कर दीजिएगा, तभी ये एप्लीकेशन आपके फोन में अच्छी तरीके से काम करेगा। अब इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने WhatsApp के डिलीटेड मैसेज को यहाँ पर देख सकते हैं। आप किसी अपने दोस्त के WhatsApp के स्टेटस को यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं। आप किसी के इमेज को यहाँ पर जो भी आपके दोस्त आपको डिलीट कर देंगे इमेज वगैरह फोटो वगैरह भेज के, उसे भी यहाँ से आप देख सकते हैं, वीडियो को भी देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप वॉइस मैसेज को भी रिकवर कर सकते हैं, ऑडियो मैसेज को भी रिकवर कर सकते हैं। किसी भी प्रकार के यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ऐड आ गया है, किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंट को भी यहाँ पर आप रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो एप्लीकेशन है कैसे काम करती है। तो यहाँ पर मैं इस एप्लीकेशन से बाहर निकल जाता हूँ। अब यहाँ पर मैं अपने दूसरे वाले फोन से यहाँ पर मैं हेलो करके मैसेज यहाँ पर सेंड कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मैसेज है यहाँ से सेंड हो चुका है और हमारे WhatsApp पे भी आ चुका है। अब इस मैसेज को यहाँ से चलिए मैं मान के चलिए अपने फोन से यहाँ पर मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर हम डिलीट फॉर एवरीवन कर देते हैं। अब मैं जैसे ही करूंगा तो वो जो मैसेज है मेरे WhatsApp से यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ वो यहाँ पर डिलीट हो चुका होगा। अब इसको देखने के लिए कि इस मैसेज में क्या लिखा था, सिंपली मुझे कुछ नहीं करना, अपने फोन में इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब जैसे ही मैं ओपन करूंगा तो यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा कि एक जो मैसेज है वो डिलीट हो चुका है और यहाँ से मैं पढ़ सकता हूँ कि मेरे दोस्त ने अभी मुझे कौन सा मैसेज लिख के डिलीट कर दिया है। तो इस तरीके से आप इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके किसी भी प्रकार के डिलीटेड मैसेज को, फोटो को, वीडियो को, ऑडियो को, डॉक्यूमेंट को कुछ भी आसानी से यहाँ से आप रिकवर करके देख सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, इसको आप अपने फ़ोन में ज़रूर से रखिएगा। अगर आपके दोस्त वगैरह या फिर कोई भी आपको मैसेज भेज के डिलीट कर देते हैं तो ये एप्लीकेशन आपकी काफ़ी काम में आने वाली है। Thank you.